जैसा कि दोस्तों आप वीडियो थंबनेल देखकर समझ गए होंगे आज का इस वीडियो में क्या कवर होने वाला है। CSC की बहुत सारी ऐसी सर्विस है दोस्तों जो एक दो दिनों से वर्क नहीं कर रही है, जैसे कि हमारा आधार यूसीएल का वर्क हो गया या फिर डीजी पे हो गया। ये सारे सर्विस दोस्तों प्रॉपरली वर्क नहीं कर रही है। क्या है कारण दोस्तों, क्यों नहीं वर्क कर रही है? साथ ही ये भी जानेंगे कि हमारे बहुत सारे व्यूअर का क्वेश्चन है आधार यूसीएल से रिलेटेड, वो सारे क्वेश्चन का आंसर इस वीडियो के माध्यम से आपको प्राप्त हो जाएगा। बाकी क्वेश्चन के आंसर जो रह जाते हैं दोस्तों आप वो हमारे वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं, उन सारे क्वेश्चन का आंसर मैं देने की कोशिश करूंगा। इसके साथ ही दोस्तों इस वीडियो का थंबनेल भी होने वाला है today's Aadhaar UCL work not work. कुछ CSC VLE क्या कर रहे हैं, अगर उनका आधार यूसीएल वर्क नहीं कर रहा है तो वो बड़े टेंशन में आ जा रहे हैं। साथ ही अपने आधार यूसीएल के सॉफ्टवेयर में छेड़छाड़ कर रहे हैं। दोस्तों ऐसा कुछ भी नहीं करना है आपको अपने सॉफ्टवेयर के साथ। आपकी सॉफ्टवेयर एकदम प्रॉपर है और वो वर्किंग भी है। अभी आधार यूसीएल की सॉफ्टवेयर इसलिए वर्क नहीं कर रही क्योंकि इसमें कुछ काम चल रहा है। जैसा कि दोस्तों कुछ ही दिन पहले आधार यूसीएल की सॉफ्टवेयर भी अपडेट हुई है। ऐसा नहीं है कि आपका ही आधार यूसीएल सिर्फ वर्क नहीं कर रहा, हमारा भी वर्क नहीं कर रहा है। इसलिए आप सभी को आधार यूसीएल की सॉफ्टवेयर में किसी प्रकार का छेड़छाड़ नहीं करना है। जैसे ही ये सर्वर सही हो जाती है हमारा आधार यूसीएल वर्क करने लगेगा। साथ ही दोस्तों इस वीडियो को बनाने का मेन मकसद ये है कि अब आप आसानी से पता कर पाएंगे आपकी आधार यूसीएल में वर्क हो रही है या नहीं। इसके लिए बस आपको हमारे वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना है today Aadhaar UCL working not working. आपको रियल टाइम में आंसर मिल जाएगी कि आधार यूसीएल का वर्क आज हो रहा है या फिर नहीं हो रहा है। तो चलिए आगे हम देखेंगे आधार यूसीएल की सॉफ्टवेयर ओपन करने के बाद क्या प्रॉब्लम आ रही है और ये क्यों प्रॉब्लम आ रही है और कब तक ये सही हो सकती है। किसी भी प्रकार का क्वेश्चन हो आपके मन में आधार यूसीएल से रिलेटेड तो आप हमारे वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। तो ये रहा दोस्तों आधार यूसीएल की सॉफ्टवेयर। अभी क्या प्रॉब्लम आ रही है और कब तक ये सही हो सकती है, आगे सारी बातों को हम कवर करेंगे। साथ ही आपके बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं उसे भी हम इस वीडियो के माध्यम से कवर करेंगे दोस्तों। तो ये रहा दोस्तों हमारी आधार यूसीएल की डैशबोर्ड। हमें क्या करना होता है, पहले कि अपनी जीपीएस को कनेक्ट करना होता है। तो इसके लिए हम गो टू जीपीएस पेज पे क्लिक करते हैं। साथ ही दोस्तों इसके बाद हमें जीपीएस स्टार्ट करना होता है। लेकिन अभी प्रॉब्लम क्या आ रही है कि हमारी जीपीएस कनेक्ट नहीं हो पा रही है, साथ ही आयरिस और फिंगरप्रिंट डिवाइस भी कनेक्ट नहीं हो पा रही है, क्योंकि दोस्तों यूडीआई की ओर से इसके सर्वर में कुछ काम किए जा रहे हैं। इसके साथ ही दोस्तों ये दो दिनों से वर्क इसलिए भी नहीं कर रही है क्योंकि 20 दिनों से जो डाटा था, जो, जो हमने आधार करेक्शन किया था, वो डाटा भी क्लियर नहीं हुई थी। उन सारी डाटा को भी क्लियर किया जा रहा है। जैसे ही दोस्तों ये सारे डाटा भी क्लियर हो जाएंगे, हमारी आधार यूसीएल सही ढंग से वर्क करने लगेगी। जैसा कि दोस्तों आज तो सैटरडे हो गया, ऐसे भी ये सैटरडे को वर्किंग होता है। जो अपडेट डाटा हम भेजते हैं यूडीआई को, उसे यूडीआई वेरीफाई करती है और वो डाटा हमारे सिस्टम से हटा देती है। वो सारे डाटा भी 20 दिनों से पेंडिंग था, जिसके कारण दो दिनों से आधार यूसीएल का वर्क रोका गया है। हो सकता है संडे को ये सही हो जाए।
बहुत सारे डाटा पेंडिंग थे दोस्तों, जिसके कारण संडे को कब चालू होगी, ये कहना थोड़ा भी मुश्किल है। अब हम बात करते हैं दोस्तों व्यूअर का हमारे पास बहुत सारे क्वेश्चन आए थे आधार यूसीएल से रिलेटेड। जो आधार यूसीएल में हम वर्क करते हैं दोस्तों, इसकी टाइमिंग क्या है, कब से कब तक हम आधार यूसीएल में वर्क कर सकते हैं। मतलब ऐसे व्यूअर का कहना था कि किस समय तक हम आधार यूसीएल में वर्क कर सकते हैं। इसका सीधा सा मतलब है दोस्तों कि आपको ऑफिस टाइम पे ही वर्क करना है। हमें तो स्टेट टीम द्वारा सुबह दस से पाँच बजे तक का टाइम दिया गया है, तो आप समझ जाएं कि आधा एक घंटा इधर उधर चल सकता है। मतलब ऑफिस टाइम पे ही आपको आधार यूसीएल में वर्क करना है। दूसरा क्वेश्चन ये रहा दोस्तों कि हम किस किस दिन आधार यूसीएल में वर्क कर सकते हैं। आधार यूसीएल में दोस्तों आप डेली वर्क कर सकते हैं। बस आपको ये ध्यान रखना है कि गवर्नमेंट हॉलीडे जिस दिन होती है उस दिन आप आधार यूसीएल में वर्क ना करें, वरना किसी कारण अगर यूडीआई को ये सब चीज़ें पता चल जाती है तो आपकी आधार यूसीएल की सॉफ्टवेयर जो है वो इनएक्टिव हो सकती है। तो इन सभी चीज़ों से आपको बच के रहना है। तीसरी जो सबसे मेन इम्पोर्टेंट क्वेश्चन का आंसर है दोस्तों वो ये है कि हम जो भी आधार यूसीएल में अपडेट का काम करते हैं इसमें हमें मात्र पचास रुपये ही लेना है चार्ज, इससे अधिक का चार्ज नहीं होना चाहिए। अगर इस प्रकार की कोई शिकायत आती है तो आपकी आधार यूसीएल की सॉफ्टवेयर भी इनएक्टिव कर दी जा सकती है और इसके बाद आप आधार यूसीएल में वर्क नहीं कर पाएंगे। नए जो CSC VLE उनका क्वेश्चन रहता है कि किस प्रकार से हमें आधार यूसीएल का वर्क मिलेगा। सबसे पहले तो दोस्तों आपको CSC आईडी लेनी है। दूसरी आपको CSC से बैंक बीसी लेना होगा, चाहे वो किसी भी बैंक का हो, तो ये आप इंतज़ाम कर लें। तीसरी दोस्तों आपको आधार की सर्टिफिकेट की आवश्यकता होगी। चौथी है आपकी पुलिस वेरिफिकेशन कॉपी। इसके बाद दोस्तों आधार सेंटर खोलने के लिए बहुत सारे रिक्वायरमेंट है, जैसे कि आई फाइव लैपटॉप होनी चाहिए, T P M two point zero होना चाहिए, रैम आठ जी बी होना चाहिए। साथ ही आपके सेंटर में ब्रॉडबैंड की जो कनेक्शन हो वो आईपी एड्रेस होनी चाहिए उसमें। और भी बहुत सारे रिक्वायरमेंट है दोस्तों जिसकी वीडियो डाली हुई है चैनल में, जिसे आप जाके वॉच कर सकते हैं। ये वीडियो बनाने का हमारा मेन मकसद ये था कि अब आप जान पाएंगे कि रियल टाइम में आधार यूसीएल का वर्क जो है उसमें वर्क हो रहा है या फिर नहीं हो रहा है। ये सारे कन्फ्यूजन दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से आप समाप्त कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद।